जैह हिंद दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल टोटल ट्रेन इंफो पर स्वागत है. यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और रेलवे की लेटस्ट अपडेट के लिए नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें. आज मै पर वीडियो अपलोड करने के बाद ट्रेन का समय बदल जाता है. इसलिए लेटस्ट समय सारिनी का लिंक दिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है. यह ट्रेन कहां से कहां तक चलती है, किस रूट से होकर जाती है, किस किस स्टेशन पर रुकती है, इस ट्रेन में कौन-कौन सी स इस प्रकार की सभी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। यह ट्रेन अहमदाबाद जंक्शन और सुल्तानपूर जंक्शन स्टेशन के बीच मंगलवार को चलती है। ट्रेन 18 स्टेशनों पर रुकते हुए कुल 1560 किलोमेटर की दूरी 28 गंटे में पूरी करती है। अब मैं आपको लोकोमोटिव की जानकारी देता हूँ। इस ट्रेन में इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का प्रयोग किया जाता है। यह ट्रेन चूटने से आधा घंटा पहले अहमदाबाद जंक्शन स्टेशन पर आकर रुक जाती है और सुबह 8 बजे रवाना होती है। इस इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट महेसाना जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह 9 बजकर 12 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चट्रेन का चट्रेन होल्ट मारवार जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन दोपहर 1 बजकर 50 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 10 बजकर 12 मिनट पर पहुचती है यहां ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 13 होल्ट पुरानी दिल्ली जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन राद 11 बजकर 55 मिनट पर पहुचती है। इस ट्रेन का 14 होल्ट मुरादाबाद जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह 3 बजकर 15 मिनट पर पहुचती है। इस ट्रेन का 15 होल्ट बरेली जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन सुबह 4 बजकर 41 मिनट पर पहुचती है। यहां ट्रेन 2 मिनट रुकती है। इस ट्रेन का 19 होल्ट सुल्टानपुर जंक्शन स्टेशन है और यहां ट्रेन दोपहर 12 बजकर 15 मिनट पर पहुचती है। आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूच सकते हो इसका जवाब जरूर दिया जाएगा। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। मुझसे करीब से जुलने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना न भूलेट मेरा इस्टाग्राम अकाउंट है टोडल ट्रेन इंफो। आपको कौन सी ट्रेन पसंद है या किस ट्रेन की जानकारी चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मैं उस ट्रेन का वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा धन्यवाद।